श्रीमद् भागवतम स्कंद द्वितीय अध्याय प्रथम, ईश अनुभूति का प्रथम सोपान, श्लोक संख्या बारह। किम क्या है? प्रमतस्य मोहग्रस्त का बहुभी बहुतों के द्वारा परोक्षे अनुभव विहीन हानय्य वर्षों तक यह इस संसार में वरम श्रेष्ठ मुहूर्तम एक क्षण विदितम चेतन घटते प्रयास कर सकता है। श्रेयसे परमात्मा के मामले में यत जिससे। अनुवाद एवं तात्पर्य श्री भक्ति वेदांत स्वामी श्री प्रभुपाद के द्वारा। ऐसे दीर्घ जीवन से क्या लाभ जिसे इस संसार में बरसों तक अनुभव विहीन बने रहकर गवा दिया जाए। इससे तो अच्छा है पूर्ण चेतना का एक क्षण, क्योंकि इससे उसके परम कल्याण का मार्ग प्रशस्त होता है। तात्पर्य, श्रील सुखदेव गोस्वामी ने महाराज परीक्षित को प्रत्येक प्रगतिशील व्यक्ति द्वारा भगवान के पवित्र नाम का जप करने की महत्ता का उपदेश दिया। राजा जिनके जीवन में केवल सात दिन शेष बचे थे, उनको प्रोत्साहित करने के लिए श्रील सुखदेव गोस्वामी ने जोर देकर कहा कि जीवन की समस्याओं को जाने बिना सेकंडों वर्ष तक जीवित रहने से कोई लाभ नहीं। इससे तो परमात्मा की चेतना से युक्त एक क्षण का भी जीवन श्रेयकर है। जीवन का सर्वोपरि लाभ सनातन है एवं ज्ञान तथा आनंद से पूर्ण है। जो लोग भौतिक जगत के बाह्य लक्षणों से मोहग्रस्त रहते हैं और खाओ पियो मौज करो जैसी पार्श्विक वृत्ति में लगे रहते हैं, वे केवल मूल्यवान समय को व्यर्थ ही गुजारते हुए अपने जीवन को गंवा रहे हैं। हमें पूर्ण चेतना में रहकर यह समझ लेना चाहिए कि बद्ध जीव को यह मनुष्य जीवन आध्यात्मिक सफलता प्राप्त करने के लिए प्रदान किया गया है और इस लक्ष्य को प्राप्त करने की सरलतम विधि है भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन। पिछले श्लोक में हमने इस विषय की कुछ सीमा तक व्याख्या की है और अब आगे हम पवित्र नाम के चरणों पर किए जाने विभिन्न अपराधों पर प्रकाश डालेंगे।
श्रील जीव गोस्वामी प्रभु ने प्रामाणिक शास्त्रों से अनेक उद्धरणीय दिए हैं और पवित्र नाम के चरणों पर किए किए जाने वाले अपराध के विषय में व्यक्त विचार की योग्यता पूर्वक पुष्टि की है। विष्णु यामल तंत्र से श्रील जीव गोस्वामी ने सिद्ध किया है कि भगवान के कीर्तन मात्र से मनुष्य सारे पापों के प्रभाव से मुक्त हो सकता है। मार्कंडेय पुराण से उद्धरण देते हुए श्री गोस्वामी जी ने कहते हैं कि मनुष्य को चाहिए कि वह न तो भगवत भक्त की निंदा करे और न उन लोगों की बातें सुने जो भगवत भक्त को छोटा बताने का प्रयास करते रहते हैं। भक्त को चाहिए कि निंदक की जीभ काटकर उसे निंदा करने से रोके और यदि ऐसा न कर सके तो उसे चाहिए कि भगवत भक्त की निंदा सुनने की उपेक्षा, अपेक्षा आत्मघात कर ले। देखो हाँ एक भगवत भक्त की निंदा करना कितना हाँ बड़ा पाप है, महापाप है। हम्म। निष्कर्ष यह है कि मनुष्य को न तो भगवत भक्त की निंदा सुननी चाहिए, न किसी को ऐसा करने देना चाहिए। जहाँ तक देवताओं के नामों से भगवान के ऐसे दीर्घ जीवन जी रहे हैं, लेकिन उसको पता ही नहीं कि मनुष्य जीवन का उद्देश्य क्या है हाँ? परम पुरुष कौन है और आत्मा कल्याण क्या है, और कुत्ते बिल्ली की तरह रात दिन हाँ ऐसी कार्य करते रहते, खाना पीना सोना हाँ तो उससे तो एक क्षण भी भगवान का वो नाम ले लेता है कोई जीव, तो उससे वो बढ़कर है। तो भक्त सोचते हो गए कि हम तो सोलह माला करते हैं हाँ मंगला आरती करते हैं, भागवतम श्रवण करते हैं हाँ भगवान के दिव्य ग्रंथ का वितरण करते हैं। लेकिन अगर इसमें भक्त को थोड़ा भी अभिमान आ जाता है कि शास्त्र ऐसा बता रहा है कि लोग जो जैसे जी रहे हैं हाँ बिना आत्म कल्याण का, बिना बिना आत्म साक्षात्कार करके हाँ जीवन का कोई उद्देश्य नहीं है हाँ और लंबा आयुष्य जी रहे हैं और उसके बीच में केंद्र में कृष्ण नहीं है, उससे तो हम अच्छे हैं हाँ। लेकिन हमको गुरु परंपरा द्वारा हाँ भगवान कृष्ण के द्वारा हमको गुरु प्राप्त हुए और गुरु के माध्यम से हम कृष्ण को जान सकते हैं हाँ भक्ति को जान सकते हैं, भगवान को धाम को जान सकते हैं, हम कौन है वो जान सकते हैं हाँ। तो हमारी भी स्थिति अगर हम प्रगति सही नहीं कर रहे हैं तो इतनी अच्छी नहीं है। कहने का तात्पर्य ये, जैसे परीक्षित महाराज सात दिन आम उपवास पे, आम उपवास पे, आमरण उपवास पे बैठ गए हाँ और भगवान का श्रवण कर रहे हैं। लेकिन हम इस मायावी जगत में फंसे हैं और हमको पता भी है कि हरिनाम का महत्व क्या है और मनुष्य जीवन क्यों मिला है। महत्व यह है कि हम भगवान के साथ हमारा पुनः स्थापित, पुनः संबंध जो है वापिस स्थापित कर सके और भगवान को प्रसन्न कर पाए उसके धाम में वापिस हम जाके। लेकिन वो तभी हो पाएगा जब हम दृढ़ता से भक्ति करेंगे और इस श्लोक को समझेंगे कि एक क्षण भी अगर बद जीव को मिल जाती है आत्म साक्षात्कार के लिए, हाँ, और इतने सारे बद जीव में अगर कोई एक भी कृष्ण के शरण में जा रहा है, हाँ, और खाली नाम भी बोल रहा है, और जिसके पास समय नहीं है, करोड़ोपति अबोजोपति है, हाँ, जिसके पास आ, एक क्षण नहीं है भगवान का नाम लेने के लिए, और एक बद जीव जो है उसके पास कुछ नहीं है, कंगाल है, लेकिन वो हरिनाम ले रहा है तो उससे कई गुना वो बढ़कर है। फिर तात्पर्य में लिखते हैं श्रील प्रभुपाद, श्रील सुखदेव गोस्वामी महाराज परीक्षित को प्रत्येक प्रगतिशील व्यक्ति द्वारा भगवान के पवित्र नाम का जप करने की महत्ता का उपदेश दिया। परीक्षित महाराज को सुखदेव गोस्वामी ने भगवान का नाम जो है, हाँ, उसको आप स्मरण करो, उस पर उपदेश दे रहे और इसके आगे बताया भी भागवतम में, हाँ, कि हम पूर्णता से जप कैसे कर पाएंगे। जो द, दसवां नाम अपराध है वहाँ पे लिखते हैं कि पूर्णता सावधान न रहकर जप करना भी अपराध है। सावधान न रहकर अपराध करना ऐसा नहीं लिखना है, पूर्ण सावधान रहकर, यानी कि हमको जप करते समय पूर्ण रूप से सावधान रहना चाहिए, वरना हम नापा नामा अपराध की स्थिति में ही अभी तक है, है? नामा अपराध में क्या मिलेगा? ऐश्वर्य मिलेगा। तो हमें भक्तों को ये सोचना चाहिए कि हम अपराध, अरे नाम जप तो ले रहे, हमारा गोल है भगवत धाम जाना और भगवान की प्रेममय सेवा करना। भक्त हालांकि अन्य अभिलाषिताम शून्य, उसकी कोई इच्छा नहीं है, लेकिन ये हमें एक हमारा गोल होना चाहिए और हर वक्त हर क्षण हमें याद रखना चाहिए कि अगर हम नामा अपराध से ऊपर की स्थिति में नहीं जा रहे हैं तो हमारी बहुत बड़ी स्थिति नहीं है। हरिनाम ले रहे हैं लेकिन हमारा जो गोल है वहाँ तक हम नहीं पहुँच पाएंगे। तो इसीलिए सुखदेव गोस्वामी महाराज यहाँ पे बता रहे हैं कि प्रगतिशील व्यक्ति द्वारा भगवान के पवित्र नाम का जप करने की महत्ता का उपदेश दिया। हाँ, राजा को। देखो नाम का कितना महत्व है। जिनके जीवन में केवल सात दिन शेष बचे थे उनको प्रोत्साहित करने के लिए श्रील सुखदेव गोस्वामी ने जोर देकर कहा कि जीवन की समस्या को जाने बिना सेकंडों बरसों तक जीवित रहने से कोई लाभ नहीं।
अभी प्रश्न ये होता है, जो बद जीव है आज सब हम देख रहे हैं हाँ बहुत सारे लोग इस संसार में, इस ब्रह्मांड में फंसे हुए हैं हाँ। तो ये सोचेंगे कि अगर ये तात्पर्य पढ़ेंगे, अगर कोई भक्त नहीं और पढ़ लिया हाँ तो भी भक्त बन सकता है। लेकिन जो इंद्रिय तृप्ति में लीन है वो दूसरी सिक्के की बाजू से भी देखेगा। वो जोर देकर कहा कि जीवन की समस्या को जाने बिना सेकंडों वर्ष तक जीवन जीवित रहने से कोई लाभ नहीं है। यानी कि कोई ऐसा सोचता है कि भाई मैंने जीवन लिया है तो अच्छा इंजीनियर बनूं, हाँ अच्छा साइंटिस्ट बनूं, तो मेरा जीवन का उद्देश्य पूरा होएगा, हाँ वरना अगर मैं ऐसे ही बिना कुछ किए चला जाऊंगा, हाँ मेरा कुछ नाम नहीं है, हाँ मैं कुछ पॉलिटिकल में आऊँ, मेरा अच्छा नाम हुए, मैं अच्छा बिजनेस में आऊँ, हाँ तो कुछ अच्छा मैं करके जाऊँ, हाँ लेकिन यहाँ पे ये भौतिक ऐश्वर्य की बात नहीं हो रही है, भौतिक इंद्रिय तृप्ति की बात नहीं हो रही है, हाँ यानी कि जीवन गंवा दिया, यानी कि जो आत्म साक्षात्कार नहीं किया है, हाँ जो बार बार जन्म मृत्यु जरा व्याधि में जो फंस रहा है, हाँ कि मैं क्यों बार जन्म ले रहा हूँ, बार बार जन्म ले रहा हूँ, हाँ माँ के गर्भ से बार बार मैं मृत्यु की ओर जा रहा हूँ, हाँ बार बार मैं अलग अलग शरीर धारण कर रहा हूँ, हाँ उसमें मनुष्य शरीर है तो मेरे को ये ज्ञान होएगा कि भगवान कौन है, मैं कौन हूँ, भगवान के साथ मेरा संबंध क्या है, और श्रीमद् भागवतम क्या उपदेश देना चाहते हैं, पुराण क्या उपदेश देना चाहते हैं, हाँ ये मनुष्य जीवन में ही संभव है। तो ये यहाँ पे बात हो रही है, हाँ और जो आत्म साक्षात्कार कर लिया, जो भगवान को जान लिया, हाँ कि पूर्ण पुरुषोत्तम श्री कृष्ण ही है, हाँ मुकुंद, मुकुंद की शरण के सिवा हमारा कोई दूसरा आश्रय नहीं है, वरना हमको भटकना ही पड़ेगा। हाँ तो ऐसे हम दीर्घ आयुष्य हम जी रहे हैं, लेकिन ऐसी हमारी कोई चेतना ही नहीं है, हमारा कोई प्रश्न नहीं है, हाँ आत्मा साक्षात करने का, तो हमारा जीवन व्यर्थ है, ये यहाँ पे बता रहे हैं। और इसके बाद इस यही अध्याय में, यही स्कंद में श्रील प्रभुपाद बताते हैं, स्कंद दूसरा अध्याय तीन में अठारह श्लोक में, अठारहवां श्लोक में श्रील प्रभुपाद ने इसका भावार्थ दिया है कि कैसे लोग इसका जीवन व्यतीत कर रहे हैं। हाँ, और जैसे पेड़ पौधे भी होते हैं उसकी भी आयुष्य लंबी होती है, ऐसे अनेक जीव है जिसकी आयु अनेक गुना है, लेकिन उसका क्या लाभ, इसके तात्पर्य में प्रभुपाद लिखते हैं श्रील प्रभुपाद।
हम्म, हाँ, यदि यह मान लिया जाए कि मनुष्य की, मनुष्य की आयु बढ़कर 100 वर्ष से भी ऊपर हो जाए तो जरूरी नहीं है कि मानव सभ्यता का विकास होगा। अगर उसकी आयु बढ़ जाती है तो मानव सभ्यता का विकास नहीं होगा। मानव सभ्यता का विकास यानी कि आत्म साक्षात्कार करना, हाँ, ये विकास है। आधुनिक विकास की यहाँ पे बात नहीं हो रही है। भागवतम का कथन है कि कुछ वृक्ष सैकड़ों हजारों वर्ष तक जीवित रहते हैं। वृंदावन में एक इमली का वृक्ष है। हम वृंदावन जाते हैं तो इमली तल जहाँ चैतन्य महाप्रभु गए थे, हाँ, यह स्थान इमली ताला कहलाता है, इमली ताल कहलाता है, जो वहां पर भगवान श्री कृष्ण के समय से स्थित बताया जाता है। यानी कि भगवान जो श्री कृष्ण आए थे धरा पे, तब ते वो वृक्ष वहां पे है और अभी भी है। यानी कि साढ़े पाँच हजार साल पूर्वे का ये वृक्ष है, हाँ, तो उसका आयुष्य कितना बड़ा है। यहाँ पे प्रभुपाद एग्जाम्पल दे रहे हैं कि जो दीर्घ आयुष्य जो जीना मांगते हैं, लेकिन उसके उद्देश्य अगर आत्मा साक्षात करना नहीं है तो उसका वो दीर्घ आयुष्य क्या काम का। तो उसको प्रभुपाद ने सरका है, ये बड़े-बड़े जो वृक्ष जो है लंबे समय पे जो धरती पे स्थित है उसकी भी आयुष्य बहुत बड़ी है, लेकिन वो वृक्ष आत्मा साक्षात्कार नहीं कर सकता है। तो दीर्घ आयुष्य का क्या महत्व है जो वहां पर भगवान श्री कृष्ण के समय से स्थित बताया जाता है। कलकत्ते, कलकत्ते के, कलकत्ते के वास-, वानस्पतिक उद्यान में एक बरगद का वृक्ष है। हाँ, कलकत्ते में वानस्पतिक उद्यान यानी कि जो बगीचा रहता है, हाँ हाँ हाँ, वृक्ष जो 500 वर्ष से भी पुराना कहा था, कहा जाता है और विश्व भर में ऐसे अनेक वृक्ष है।
Botanical garden, botanical garden, botanical garden.
स्वामी शंकराचार्य केवल 32 वर्ष जीवित रहे और भगवान चैतन्य महाप्रभु केवल 48 वर्ष रहे। तो क्या इसका अर्थ यह हुआ कि उपयुक्त वृक्षों का दीर्घ जीवन शंकराचार्य या चैतन्य से अधिक महत्वपूर्ण है? हाँ? बिना आध्यात्मिक महत्व के दीर्घ जीवन अधिक महत्वपूर्ण नहीं होता। हाँ? यानी कि चैतन्य महाप्रभु 48 साल रहे और ये वृक्ष इतने साल रहे, तो क्या ये लोग ने उसका जीवन ऐसे ही गवा दिया? नहीं, ये कम रहे फिर भी चैतन्य महाप्रभु ने पूरे संसार, पूरे हाँ, जगत में हाँ, पूरे वर्ल्ड में हरिनाम संकीर्तन का प्रचार किया, इंडिया में किया था और बाकी प्रभुपाद ने किया, हाँ, परंपरा द्वारा। और चैतन्य महाप्रभु स्वयं भगवान है, तो वो भक्त के रूप में आते हैं, लेकिन मनुष्य को उसका उद्देश्य समझाने के लिए भगवान अलग-अलग लीलाएं करते हैं। तो देखो कितना अच्छा बताते हैं, यानी कि दीर्घायुष्य हम कितना भी जिए, हाँ, लेकिन अगर हम कृष्ण की भक्ति नहीं करेंगे, हाँ, आत्मा साक्षात्कार नहीं करेंगे, हम कौन है, कहाँ से आए, कोई उद्देश्य हमारा नहीं रहेगा, तो हमारा दीर्घायुष्य जीवन व्यर्थ है, हाँ, कुत्ते बिल्ली की तरह है। इसी तरह ये प्रभुपाद बताते हैं। और ये गार्डन का नाम ये गौरधाम बता रहे हैं, यहाँ पे लिखा है बॉटनिकल गार्डन, हाँ बड़ा गार्डन है। तो ऐसे में जीवन व्यतीत नहीं करना चाहिए। हमको ये मनुष्य देह बहुत तपस्या से मिला है, हाँ, ऐसे मनुष्य देह नहीं मिल जाता है। चौरासी लाख योनि बात करने के बाद, हाँ, चौरासी लाख, हाँ, शरीर प्राप्त किया हमने। परम पूज्य भक्ति विकास स्वामी महाराज बता रहे थे एक लेक्चर में कि मेरे को ऐसा सपना आया कि कभी मैं कीट था, कभी मैं पतंग, आ, कीट पतंग था, हाँ, कभी मैं ऊँट था, कभी मैं सांप था, हाँ, लेकिन वो तो आध्यात्मिक लेवल पे है, हाँ, गुरु महाराज। लेकिन हमको कुछ उपदेश देना चाहते हैं, हाँ, कि हम कैसे फंसे हैं और कैसे हम बाहर निकलेंगे और वापिस हम ये शरीर धारण नहीं करें और भगवान के धाम में जाए। तो देखिए ये महान महान आत्मा भी हमें ऐसे समझा रहे हैं। फिर प्रभुपाद आगे लिखते हैं, आज के संसार और जगत के बारे में बता रहे हैं। इससे तो परमात्मा की चेतना से युक्त एक क्षण का भी जीवन श्रेयकर है। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया चैतन्य महाप्रभु का, जो हमने श्लोक में पढ़ा। जीवन का सर्वोपरि लाभ सनातन है एवं ज्ञान तथा आनंद से पूर्ण है। जो लोग भौतिक जगत से बाह्य लक्षणों से मोहग्रस्त रहते हैं और खाओ पियो मौज करो जैसी पार्श्विक कृत्य में लगे रहते हैं, वे केवल मूल्यवान समय को व्यर्थ ही गुजारते हुए अपने जीवन को गंवा रहे हैं। यानी कि खाली श्रम एवं केवलम, हाँ, खाली श्रम कर रहे, हाँ, कोई उसका उद्देश्य नहीं है। हम डिस्ट्रीब्यूशन करने जा रहे हैं तो देखिए, हाँ, हमारे पास पुस्तक है, हाँ, परमिशन लेने जाते तो बोलते हैं कि यहाँ चार जन को तकलीफ है, हमको तकलीफ नहीं है। हाँ। इसका कारण है भगवत गीता का सही मात्रा में प्रचार और श्रीमद् भागवत का प्रचार नहीं हो रहा है। हाँ, इससे हमें सीखना चाहिए, जो भी लोग देख रहे हैं उसको समझना चाहिए कि भगवत गीता और श्रीमद् भागवत का प्रचार कितना जरूरी है हाँ आत्मा साक्षात्कार के लिए। ये लोग पढ़ेंगे तब जाके समझेंगे कि ये लोग जो प्रचार करने आ रहे कोई निजी स्वार्थ के लिए नहीं आ रहे, लेकिन हमारे कल्याण के लिए आ रहे हैं। हाँ हम पशु जीवन की जीवन जी रहे हैं और वो पशु जीवन में से हमको ये जागृत कर रहे हैं, हमारी चेतना जो ढक गई है हाँ काम क्रोध मोह लोभ इत्यादि से हाँ भौतिक इंद्रिय तृप्ति करने से और ढक रहे हैं हाँ वो चेतना को वापस कृष्ण के साथ पुनः स्थापित करने के लिए सच्चिदानंद, सच्चित और आनंदमय जीवन जीने के लिए वापस ये लोग प्रयास कर रहे हैं हाँ तो इसको हमें रोकना नहीं चाहिए। और हर एक प्रमुख को ये सोचना चाहिए हाँ एक देखो, एक देश का राजा धर्मपरायण होता है हाँ तो प्रजा कितनी सुखी रहती है हाँ। नरेंद्र मोदी जहाँ भी जाते हैं तो वो भगवत गीता दिखाते हैं कि मेरे जीवन में इससे विशेष कुछ नहीं है, कम से कम इत-, इनका इतना तो आचरण करो। हाँ प्रमुख जो भी सोसाइटी है, जो भी फ्लैट होल्डर है, रो हाउस है, हाँ कि जब नरेंद्र मोदी जी इतना कर रहे हैं तो कम से कम ये जो प्रचार वाले आ रहे हैं हाँ भगवत गीता भागवतम का, तो कम से कम ये तो बोले। हम लास्ट संडे को गए गौरधाम प्रभु, तो प्रमुख से मैंने बात किया, तीन चार प्रमुख को मिला, एक ही ने मेरे को परमिशन दिया, लेकिन एक बोलता है कि सबको मना किया है, सब बोलते हैं भाई कोई यहाँ आएगा नहीं, प्रचारक हो, भजन हो, जो भी हो, यहाँ कोई नहीं, यानी आध्यात्मिक प्रवृत्ति पूरी स्टॉप। फिर बोलते वो लोग आते हैं ना, वो क्या बोलते हो हमारे गुजराती ने पावैया के बेला, वो मासी लोग आते हैं, हाँ उसको, हाँ छक्के इजड़े, तो वो बोलते हैं कि हम उसको भी परमिशन नहीं देते, इतना बोलते हैं। फिर बहुत बोलते हैं अगर बच्चा होता है, शादी होता है, तो हम साल में एक बार उसको परमिशन देते हैं। मैं बोला देखो कितना दुर्भाग्य है, भगवान का प्रचार के लिए एक साल में भी एक बार परमिशन नहीं देते हो और लोग को परमिशन दे रहे हो, हाँ साल में एक बार तो दो। देखो ये ऐसी हालत है। और मैं बोला प्रयास तो करो, तो बोले मैं प्रयास कैसे करूंगा, नियम मैंने खुद ही बनाया है तो उसको मैं तोड़ूंगा कैसे। <laughs> तो मेरा नियम बनाने से पहले आपको सोचना तो चाहिए कि लोगों का आत्मा कल्याण के लिए जो मार्ग है वही आपने स्टॉप कर दिया है। हाँ मैं बोला अभी देखो आपके कितने फ्लैट है, कितने टावर है, वो सब भी जीव का कल्याण आपने रोक दिया। हाँ? भले अंदर जो भी कर रहा हो, लेकिन सब पूर्ण नहीं है, हम भी पूर्ण नहीं है, लेकिन हमारी जो संस्कृति परम-, परंपरा है, हाँ, सनातन संस्कृति, उसको आपने स्टॉप कर दिया। कम से कम ये तो सोचो, साल में एक बार तो जाने दो, छः महीने में एक बार तो जाने दो। हाँ तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, मैं बोला। फिर हम हरे कृष्ण करके निकल गए। देखो ये हालत है कलयुग की। हाँ तो यहाँ पे प्रभुपाद यही बता रहे श्लोक का तात्पर्य बहुत लंबा है। फिर यहाँ पे बताया है भगवान के पवित्र नाम का कीर्तन पिछले श्लोक में हमने इस विषय की कुछ सीमा तक व्याख्या की है और आग और अब आगे हम पवित्र नाम के चरणों पर किए जाने वाले विभिन्न अपराधों पर प्रकाश डालेंगे। पहले दस नाम अपराध बताया, अभी भगवान का जो कीर्तन हो रहा है, पवित्र नाम हो रहा है, उसके चरण में जो अपराध हो रहा है उसके बारे में कुछ प्रकाश डालेंगे यहाँ पे प्रभुपाद बोल रहे हैं। इसलिए जीव गोस्वामी प्रभु ने प्रामाणिक शास्त्रों से अनेक उद्धरणीय दिए हैं और पवित्र नाम के चरणों पर किए जाने वाले अपराधों के विषय में व्यक्त विचारों की योग्यता पूर्वक पुष्टि की है। विष्णु यामल तंत्र से श्री जीव गोस्वामी ने सिद्ध किया है कि भगवान के कीर्तन मात्र से मनुष्य सारे पापों के प्रभाव से मुक्त हो सकता है। हाँ, कैसा भी पापी हो, हाँ, लेकिन भगवान का नाम वो लेता है जीवा पे तो उसके कई जन्मों का और आने वाले जन्मों का, का भी पाप नष्ट हो जाता है। जगाई मगाई हम देख सकते हैं, हाँ, कैसे पापी थे, हाँ, यानी कि नित्यानंद प्रभु को पत्थर भी मारा, फिर भी जो स्वयं हाँ, बलराम जी का अवतार है, हाँ, और रोक दिया कि नहीं प्रभु हमारा, चैतन्य महाप्रभु को बोलते हैं कि हमारा अवतार पतित जीवों का उद्धार के लिए हुआ है। स्वयं चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्ण थे और सुदर्शन चक्र धारण कर दिया था। हाँ, तो इसी तरह हमें भक्त को विनम्र रहना चाहिए। हाँ, कहाँ भी हम प्रचार में जाते हैं बहुत शांति से हमको बात करनी, उसको समझाने का है। कहाँ भी हमको फोर्स नहीं करने का। ऐसा नहीं होए कि पूरा डिस्ट्रीब्यूशन वाले जो भी टीम है सबको नीचे उतर जाना पड़े। हाँ? हमें बहुत चतुराई से काम लेना पड़ेगा। हाँ, इसमें हमारा स्वार्थ नहीं है, हमारा लोगों का कल्याण करने के लिए हम ये कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि हमारा कोई स्वार्थ है, हमें इसमें कोई बहुत बड़ा कमीशन मिल रहा है कि कोई कमा रहा है, नहीं, लोगों का आत्मा कल्याण के लिए हम जा रहे हैं, जिससे सामने वाले के साथ में हम बैठे तो पता चलना चाहिए कि बुक लेगा कि नहीं लेगा, हम थोड़ा उपदेश दे के उसको ढेर सारी बुक दे पाए। हाँ, प्रभुपाद बोलते हैं कि आपका
तीन मिनट का लेक्चर।
तीन मिनट का लेक्चर क्या काम का, अगर वो भक्त नहीं बनता या हम बुक नहीं दे पाए तो। हाँ, हमारा काम है पोस्टमैन का, यहाँ से भगवान का हम पोस्टमैन है तो उसको पुस्तक दे के आने का, वो पढ़ेगा नहीं पढ़ेगा, हाँ, वो भगवान ने निमित्त किया है। हमारा समझाने का कर्तव्य है कि आप पढ़िए, हम बोलते हैं बार बार जोर भी दे रहे हैं कि आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, टीवी देख रहे हो, हाँ, इतना लोगों के पास समय नहीं और इंद्रिय तृप्ति में नरक की ओर का साधन अपना रहे हैं। खाते खाते भी टीवी चालू चाहिए, हाँ, मोबाइल चालू चाहिए, न्यूज़पेपर चालू चाहिए। सोचो तो सही, खाने के समय भी वो लोग को कुछ ना कुछ चाहिए, यानी कि चेतना कैसी होगी लोग की। हाँ, तो आगे देखते हैं भगवान के चरणों का नाम अपराध। तो और पवित्र नाम के चरणों पर किए जाने अपराधों के विषय में हाँ विष्णु यामल तंत्र में श्री जीव गोस्वामी ने सिद्ध किया है कि भगवान के कीर्तन मात्र से मनुष्य सारे पापों के प्रभाव से मुक्त हो सकता है। मार्कंडेय पुराण से उद्धरण देते हुए श्री गोस्वामी कहते कि मनुष्य को चाहे कि वह न तो भगवत भक्त की निंदा करे और न लोगों की बातें सुने। जो भगवत भक्त को छोटा बताने का प्रयास करते हैं, भक्त को चाहे कि निंदक की जीभ काट कर उसे निंदा करने से रोके। हाँ। <laughs> तो यहाँ हम ऐसा सोचेंगे कि अपार्टमेंट में परमिशन दिया, अभी जाते हैं और ये निंदा कर रहे हैं, इसकी जीभ काट डालो। <laughs> दूसरे दिन पुलिस केस हो जाएगा, ISKCON वाला है, हमने निंदा किया, जीभ काट दिया। <laughs> ऐसा ही नहीं है, लेकिन ऐसा शास्त्र प्रमाण देते हैं कि हमके, हमें कितना सावधान रहना चाहिए हाँ भक्तों की निंदा करने वाले से हाँ। कहा दूसरा उपाय आत्महत्या कर लो, तो आत्महत्या तो कर नहीं सकते हाँ, वरना प्रेत योनि में जाएंगे। <laughs> तो कहने का तात्पर्य यह है कि हमें प्रभुपाद आचार्यों का स्मरण करके विनम्र बन के प्रचार करना है, और ऐसे प्रचार करने का है कि उसका कल्याण भी हो और हमारा उद्देश्य भी सफल हो और हम अपराध से भी बचे। ये और दूसरा भक्तों के अपराध से हमें खास बचना है। हाँ
ये तो शास्त्र बोलता है कि आत्महत्या कर लो, तब तो मेरे समझ में प्रेत योनि में नहीं जाएगा, तब तो प्रेत योनि में नहीं जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, प्रेत योनि में यानी कि वो प्रेत योनि में इसके लिए नहीं जाएगा कि वो उद्देश्य भक्त को दिया।
उद्देश्य दूसरा था।
आप देखिए, अभक्त को तो ये पता ही नहीं है कि भाई निंदा करना नहीं करना, उसको पता क्या है। अभक्त, अभक्त किसको बोलते हैं कि जिसका वैष्णव को निंदा करे या नहीं करे उसका क्या लाभ है क्या नुकसान, उसको पता ही नहीं है। तो अभक्तों के लिए नहीं, लेकिन भक्तों के लिए। तो भक्त अगर आत्महत्या कर देता है तो वो, लेकिन उसका वो लेवल भी तो होना चाहिए ना। हमारा आचार्य में किसी ने किया है?
अब लास्ट में, लास्ट में ये बोल दिया कि वहां से छोड़ के चले जाओ।
हाँ हाँ, स्थान छोड़ के चला जाना चाहिए, लेकिन आचार्य हमको ऐसा नहीं सिखाया है, शास्त्र ऐसा बोलता है, लेकिन वो लेवल हमारा नहीं है ऐसा। तो आगे फिर ये मार्कंडेय पुराण में भी लिखा है, वो मार्कंडेय पुराण में आप देखिए, मार्कंडेय जो ऋषि थे तो भागवतम के बारहवें स्कंद में उसका वर्णन किया है कि ये जब पूरा ब्रह्मांड का प्रलय होता है, ब्रह्मा जी का बारह घंटा यानी कि चार अब्ज बत्तीस लाख साल का बारह घंटा, ऐसे ही रात्रि, तो उसमें मार्कंडेय ऋषि जीवित थे वो प्रलय में।
मार्कंडेय ऋषि जीवित थे और वो घूमते रहते थे प्रलय के समय। और फिर देखा कि सब प्रलय जैसा है। और उसके आगे के अध्याय में बताते हैं, मार्कंडेय ऋषि जब नर नारायण की उपासना करते, साधना करते, हिमालय में दक्षिण ओर जाते हैं और वहाँ पे इंद्र सबको भेजता है कि ऋषि का तप भंग करो, क्योंकि इंद्र को क्या है, हमेशा ईर्ष्या रहती है कि मेरा कोई इंद्रासन ले तो नहीं लेगा। तो वो मार्कंडेय ऋषि के पास सब अप्सरा भेजते हैं, फिर वो कामदेव को भेजते हैं, कामदेव पांच मुख वाला बाण चलाता है, सब चलाते हैं सब, लेकिन कुछ असर नहीं होता है क्योंकि भगवान की भक्ति में लीन थे। तो भगवान इस तरह भगवान भक्त की रक्षा करते। वहाँ पे ऐसा हुआ कि सब पवन अच्छा कामुक पवन जा रहा है, सुगंध जा रहे है, अप्सरा नृत्य कर रही है, लेकिन वहाँ ऐसी गर्मी की वर्षा हो रही है, ऐसा गर्मी का तिनखा लग रहा था, जो वहाँ पे उपस्थित साधना भंग करने वाले थे, जो स्वर्ग के अप्सरा है वो भी उसको ऐसे दाजने लगा शरीर, तो वहाँ से चले गए। देखिए भगवान ऐसी रक्षा कर दे। तो निकल गए। तब मार्कंडेय ऋषि को जब नर नारायण प्रसन्न होते हैं, एक श्याम रूप एक श्वेत रूप था, <clears throat> तो फिर भगवान बोलते हैं भाई मांगो क्या चाहिए, तो बोलते हैं भगवान आपकी माया शक्ति मेरे को देखनी है, हाँ? आपका माया शक्ति का मेरे को अनुभव करना है। भगवान बोला ठीक है। <clears throat> फिर मार्कंडेय ऋषि वापिस ध्यान में बैठते हैं और उसको ऐसा मालूम पड़ता है, ऐसा वो अनुभव करते हैं कि वापिस प्रलय आया और सब डूब गया, सब जल बम्बाकर हो गया पूरा ब्रह्मांड, हाँ, और वो वापिस घूम रहे पहले की तरह, इधर से इधर उधर विचरण कर रहे हैं। और उसको एक वट वृक्ष का पत्ता दिखता है, उस पर एक बालक बैठा हुआ है, तैरता हुआ, हाँ, स्वयं भगवान है। और वो बालक की ओर वो जा रहे हैं और वो बालक एक श्वास ले रहा है करके, तो मार्कंडेय ऋषि पूरा <laughs> अंदर चले जाते हैं और वापस अंदर जाके देखते हैं कि वहां भी ऐसे ही जो बाहर में स्थिति देख रहा हूं वो ये बालक के अंदर है, सब प्रलय हो रहा है, हाँ, मैं विचरण कर रहा हूँ, हाँ। फिर वो बालक वापिस जोर से श्वास बाहर काट के मार्कंडेय ऋषि को उछाल के फेंक देता है। <laughs> मार्कंडेय ऋषि वापिस बाहर आ जाते हैं और फिर देखते हैं ध्यान में से बाहर निकलते हैं, वो ये भगवान की माया का वो अनुभव करते, बाहर फेंक देते तब उसको पता चलता है और उसकी आंख खुलती है कि जो मैं देख रहा था वो सब भगवान की माया थी। आप समझिए, तो अंदर जाते हैं भगवान के अंदर, वहाँ भी यही परिस्थिति है। ये भगवान की माया है। हम यहाँ पे इस संसार में आए हैं, हाँ, लेकिन सब हम देख रहे हैं कि बीबी बच्चे परिवार धन, हाँ, हम आनंद लेना चाह रहे हैं कि भक्ति भी करें और साथ में भी करें। तो एक कथा से हमको पता चलता है कि हम माया में कितने हैं, हाँ? ये पूरा हमको खिलौना दे दिया भगवान ने, पूरा ब्रह्मांड, हाँ? उसमें हमको गुरु भी दिए हैं, शास्त्र भी दिए हैं, जिससे हम आत्मा साक्षात कर सके कि हम खिलौने के साथ कितना खेले और ना खेले। हाँ, हमको माया का दर्शन करने का जरूरत ही नहीं है मार्कंडेय ऋषि की तरह। हमको शास्त्र द्वारा, साधु गुरु शास्त्र द्वारा पता ही चल जाता है कि हम माया में है कि नहीं है। भक्त को इतना पता चलता है, लेकिन वो माया को स्वीकारे नहीं और माया में रहना चाहता है, वो बात अलग है। तो ये भगवान की माया है। और तात्पर्य बहुत लंबा है, समय भी बहुत हो गया है। फिर यहाँ पे भगवान बताते हैं, अरे सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को बता रहे हैं, जहां तक देवताओं के नामों से भगवान के पवित्र नाम में अंतर करने की बात है, प्रकट शास्त्र भगवान भगवद गीता दसवां अध्याय इकतालीस में यह बताया था कि सारे असामान्य शक्तिशाली जीव परम शक्तिमान भगवान कृष्ण के ही अंश है। हाँ, जो भी सुंदर चीज देखते हो, जो भी है, सब मेरे में से प्रकट हुआ है। हाँ, सभी मेरे में से प्रकट हुआ है। यानी कि ब्रह्मा का भी हाँ उत्पत्ति मेरे में से हुआ है। हाँ, गर्भोदय विष्णु की नाभि में से भगवान ने ब्रह्मा जी को प्रकट किया। हाँ, ब्रह्मा जी को क्रोध आया तो भ्रमण से रुद्र उत्पन्न हुए। तो इस तरह सभी उत्पत्ति मेरे में से हुई है और सभी अंश मेरे हैं। ममे वांसे जीवलोके जीवभूत सनातन मनष्टानि इंद्रियाणि प्रकृति स्थिति कर सकती कर सकती એટલે हर एक जीव मेरा अंश है। तो यहाँ पे बताते हैं कि पवित्र जो भगवान का नाम है, हाँ, वो भगवान से अभिन्न है। और दूसरा है शिव ब्रह्मा आदि देवों को भगवान के नाम के समान समझना और उसे स्वतंत्र समझना, हाँ, वो भी अपराध है। यानी कि सब लोग बोलते हैं कि ब्रह्मा शिव या अन्य शक्तिशाली देवता कभी परम भगवान विष्णु के समान नहीं हो सकते। यहाँ पे बताया है, लोग बोलते हैं कि भाई ये एक ही है, हाँ, ब्रह्मा जी भी, हाँ
किसी की भी पूजा करो, किसी की भी पूजा करो, किसी की भी पूजा करो।
हाँ किसी भी पूजा करो हाँ सब सेम ही है। हाँ बाप भी सेम है, माँ भी सेम है, बच्चा भी सेम है, ऐसा। तो ऐसा ऐसा नहीं हो सकता है। हाँ बाप बाप है। तो इसी तरह भगवान जो है पूर्ण पुरुषोत्तम है हाँ उसमें से सब सर्जन है, वही भोगता है, ये हमें समझना चाहिए, वरना वहाँ भी हम अपराध करेंगे। ये दूसरा अपराध आता है, दस नाम अपराध में से। ब्रह्मा, शिव या अन्य शक्तिशाली देवता कभी परम भगवान विष्णु की समान नहीं हो सकते। भगवान का शक्तिशाली पवित्र नाम निश्चित रूप से मनुष्य को पाप के प्रभाव से उबार सकता है, किंतु जो व्यक्ति भगवान के पवित्र नाम की दिव्य शक्ति का उपयोग अपने कुचित कार्यों के लिए करना, कुचित कार्यों के लिए करना चाहते हैं, वे संसार में सबसे पतित व्यक्ति होते हैं। हम्म, ऐसे व्यक्ति को भगवान या उनके प्रतिनिधि कभी भी क्षमा नहीं करते। अतएव मनुष्य को चाहिए कि सभी प्रकार से बिना किसी अपराध के अपने जीवन का उपयोग भगवान के यशोगान में करे। हम्म, देखिए, हाँ, यानी कि नाम के बल पर पाप नहीं करना चाहिए हमके। अगर हम भक्ति भी करें, इंद्रिय तृप्ति भी करें, तो ये पाप है। यानी कि हम नामा अपराध की स्थिति से नाम ले रहे हैं, हमको ऐश्वर्य मिल रहा है, ये तो पक्का है कि नाम अपराध से हम कर रहे हैं तो ऐश्वर्य मिल रहा है, और वही ऐश्वर्य से हम इंद्रिय तृप्ति कर रहे हैं। आप समझे, यानी कि यहाँ पे अपराध हो गया। यानी कि हमको भले भगवान की इच्छा हो तो हमको ऐश्वर्य देगा, ऐसा नहीं है। करोड़पति भी भक्त है, हम देखते हैं हरिदास प्रभु भी है, हाँ, ऐसे सारे भक्त है, जय गोविंद प्रभु, पहले से ही उसके पास धन है, हाँ, परंपरा मिला है, और किसी को नाम अपराध से मिला है। लेकिन हमारा उद्देश्य ये नहीं होना चाहिए कि हम इंद्रिय तृप्ति में लीन रहे, अच्छी फैसिलिटी करके भक्ति करें, हाँ, ये नहीं होना चाहिए। हमारा उद्देश्य होना चाहिए कृष्ण कैसे प्रसन्न रहे, कृष्ण की सेवा में हम कैसे धन उसकी सेवा में लगाए, कैसे हमको ये शरीर मिला है तो कैसे हम भगवान की सेवा करें, हाँ, प्रसाद बनाए, डिस्ट्रीब्यूशन करें, हाँ, मंदिर के जो सेवा है तब हम हाजिर रहे। लेकिन हमारे पास जब सेवा का मौका आता है और हम बैठ जाते हैं समय होने के बावजूद, यार समय हो नहीं भी हो तो हमें समय निकालना चाहिए, क्योंकि हमारा उद्देश्य ही है कि कृष्ण को प्रसन्न करें। अगर हम बैठ गए यानी कि हम माया में हैं और इंद्रिय तृप्ति करना चाहते हैं, ये हमें समझना चाहिए, क्योंकि हमें दोबारा एक क्षण वापिस नहीं आएगी। चाणक्य पंडित बोलते हैं कि करोड़ों सोना मोहर खर्च करने के बाद हम जीवन की एक क्षण वापिस नहीं ले पाते हैं। हाँ, तो बहुत अच्छा तात्पर्य दिया श्री प्रभुपाद ने हाँ और इस श्लोक का सारांश दिया है, ऐसे दीर्घ जीवन से क्या लाभ जिसे इस संसार में बरसों तक अनुभवहीन बने रहकर गवा दिया जाए। हाँ उसे तो एक क्षण भगवान की अच्छी है। तो हमें समझना चाहिए कि हम कोई क्षण ऐसी तो नहीं गंवा रहे हाँ जिससे हमारा आध्यात्मिक नुकसान हो रहा है। हाँ, वो सरकार लिखा दी नहीं, जागो ग्राहक जागो ग्राहक हाँ यानी कि आप जहाँ भी खरीदी करते हो बिल लो, बिना बिल का पैसा मत दो, जागो। तो साधु सावधान हाँ साधु जागो हाँ कि हम कुछ इंद्रिय तृप्ति में तो व्यस्त नहीं हो गए हैं, भगवान को साइड पे रख के हम और धन उपार्जित करने में हाँ ये हमारा उद्देश्य नहीं होना चाहिए। इसलिए हमें जागते रहना चाहिए हाँ हर क्षण हर पल। और हमें कोई भी क्षण ऐसी गंवानी नहीं चाहिए जिससे हमारा आध्यात्मिक कल्याण रुक जाए, हमारा गोल रुक जाए हाँ कृष्ण प्रेम प्राप्त करने का जो हमारा ध्येय है वो रुकना नहीं चाहिए। हमें प्रयास करना चाहिए हाँ हर एक भक्त प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये तीन गुण की माया हम पे इतना प्रभाव डालती है, हैं, कलयुग का प्रभाव। लेकिन जब हमको कोई भक्तों के आदेश के द्वारा बताया जाए कि प्रभु आप मंगला में आओ, तब हमें सावचेत हो जाना चाहिए कि मेरे को बोला है आने का, यानी कि मैं थोड़ा भक्ति से दूर हो गया हूँ, ऐसा समझ के हमें आना चाहिए कि ये मेरा कितना ये है उपकारकारी, हाँ ये मेरा कितना सोच रहा है कि मेरे को ये जागृत कर रहा है कि जो मेरी क्षण में व्यतीत कर रहा हूँ वो मेरे क्षण वो भगवान के श्री, श्री कृष्ण की सेवा में वापिस लगाने के लिए मेरे को प्रोत्साहित कर रहा है। हाँ तो इसी तरह मैं हर एक वैष्णव का, भक्तों का जो मैं सेवा में लगाना चाहते हैं, हाँ और जो बताते हैं उसका दिल से हृदय से आभार व्यक्त करना चाहिए, क्योंकि वो हमारा आध्यात्मिक कल्याण सोच रहा है। हाँ तो इसी तरह ये सब माया में पड़े हैं बद जीव, हाँ वृक्ष की तरह कितना भी हम लंबा आयुष्य जिएंगे, लेकिन अगर हमारा जय कृष्ण प्रेम नहीं है तो हमारा जीवन का कुछ उद्देश्य नहीं है। इसलिए हमको भगवान की शरण में हर एक क्षण व्यतीत करना चाहिए। श्रवणम कीर्तनम विष्णु पाद सेवनम, नवधा भक्ति में हमें हमेशा रहना चाहिए। हरे कृष्णा। किसी को कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं। स्टॉप कर दें।
वो हरिनाम सेवा।